नमस्कार दोस्तों, Rohit Study यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए जनरल नॉलेज का क्वेश्चन आंसर लाया हूँ। ये एग्जाम के नज़रिए से बहुत महत्वपूर्ण है। आप मेरे वीडियो के साथ अंत तक बने रहो, ये ट्रिक से ही साथ लाया हूँ और अगर आप इस पर ध्यान देंगे तो आपको बहुत जल्दी ही एक ही बार में आसानी से याद हो जाएगा। तो चलो हम बढ़ते हैं ट्रिक की तरफ। भारत में टी.बी. रेडियो व अन्य प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिताओं हेतु अलग से पोस्टकार्ड कब जारी किया गया? उत्तर है 14 नवंबर उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी। मूल्य दो रुपये। दोस्तों, आप इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, प्रश्न नया छाप कर जारी कर दिया तो इतने से आपको याद आ जाएगा। ये जो प्रश्न लिखा हुआ है, प्रश्न में प है, प आपको चार का आभास करा रहा है, अर्थात चौदह है, नवा से नवंबर आपको ध्यान में रहेगा और छापने से छियानवे आपको याद आ जाएगा। तो चौदह नवंबर उन्नीस सौ छियानवे आपको ध्यान में आ जाएगा। सूर्य का प्रकाश जल के भीतर कितनी गहराई तक जा सकता है? उत्तर 400 मीटर अधिकतम। दोस्तों, इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, ये जो जल लिखा हुआ है इसी को हम च पढ़ेंगे, च ध्यान में रखेंगे, च से 400 मीटर आपको ऐसे ही ध्यान में आ जाएगा। विश्व का सबसे प्राचीन धर्म पुस्तक कौन सी है? उत्तर है ऋग्वेद। दोस्तों, इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, प्राचीन धर्म पुस्तक, प्राचीन धर्म पुस्तक का काम अधिकांश ऋषि महर्षि लोग करते थे, तो ऋषि से ऋग्वेद आपको ध्यान में रहेगा। प्रश्न है, किस देश का लिखित संविधान नहीं है? उत्तर है इंग्लैंड का। तो दोस्तों, इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, संविधान को कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं, इन कॉन्स्टिट्यूशन मतलब अलिखित संविधान होता है। इन से आप इंग्लैंड आप ध्यान में रखेंगे। विश्व में कितनी भाषाएं बोली जाती हैं? उत्तर है दो हज़ार सात सौ बानवे। तो इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, दो लोग साथ में बात करते हैं, दो लोगों से दो हज़ार साथ में है सात सौ, बात करते हैं बानवे, इसे आपको ध्यान में आ जाएगा दो हज़ार सात सौ बानवे। भारत में सबसे अधिक सुंदर इमारत का नाम क्या है? उत्तर है ताजमहल, जो कि आगरा में है। कौन सा भारतीय खिलाड़ी था जिसने भारत और इंग्लैंड दोनों के लिए क्रिकेट खेला था? उत्तर है इफ्तिखार पाटोदी। दोस्तों, इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, इल्तिखाब देकर भारत और इंग्लैंड को पटा लिया था, इसलिए आपको इफ्तिखार पाटोदी याद रहेगा। भारतीय संसद का उद्घाटन किसने और कब किया था?
उत्तर है 18 जनवरी 1927 को लॉर्ड इरविन ने किया था। दोस्तों, इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, ये जो भारतीय लिखा है, ये भारत को अंग्रेजी में लिखना शुरू करेंगे तो पहले बी से शुरू होता है, और आप अगर बी को ध्यान से देखेंगे तो ये आपको आठ का आभास कराएगा, तो अट्ठारह आप ऐसे याद कर लेंगे। और ये जो भारतीय में यह है, ये यह आपको ज का आभास करा देगा। इससे 18 जनवरी आपको ध्यान में रहेगा और संसद से आप 27 याद कर लेंगे, इसलिए 18 जनवरी 1927 आपको याद आ जाएगा। और दोस्तों, लॉर्ड इरविन आपको ध्यान रखना होगा। सर्वप्रथम क्रिकेट टेस्ट मैच कब और कहाँ खेला गया था? उत्तर है इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच मेलबोर्न में 1877 ईस्वी में। दोस्तों, इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया आपको याद रहेगा। और मेलबोर्न जो स्टेडियम है, बोर्न माने पैदा करना होता है, बोर्न से मेलबोर्न आपको याद हो जाएगा। अठारह सौ सतासी आप ऐसे याद करेंगे, ये जो क्रिकेट टेस्ट लिखा हुआ है, टेस्ट में दोनों तरफ से टी टी है और टी टी आपको डबल सेवन का आभास करा देगा, इससे अठारह सौ सतासी आप याद रख लेंगे। टेस्ट क्रिकेट में पहला शतक किसने बनाया था? उत्तर है ऑस्ट्रेलिया के चार्ल्स बैनरमैन ने। दोस्तों, आप इसको ऐसे ध्यान में रख लेंगे कि लक बाय चांस वो शतक बना लिया था, बस इतने से आपको याद हो जाएगा, लक बाय चांस से चार्ल्स बैनरमैन और ऑस्ट्रेलिया के हैं, आप ये ध्यान देना। भारत ने टेस्ट क्रिकेट में पहली बार विजय कब, कहां और किसके विरुद्ध पाई? उत्तर है उन्नीस सौ बावन ईस्वी में मद्रास में इंग्लैंड के विरुद्ध। दोस्तों, आप इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, टेस्ट क्रिकेट जीतने के लिए उन्हीं गेंदों को बार बार मारना पड़ा था, तो उन्हीं से उन्नीस, बार बार से बावन और मारने से मद्रास आपको याद रहेगा, तो उन्नीस सौ बावन आपको ऐसे ध्यान में आ जाएगा और इंग्लैंड के विरुद्ध है, आप इसको याद रखेंगे। प्रश्न है, भारत में सर्वप्रथम फुटबॉल खेल कब और कहाँ शुरू हुआ? उत्तर है अठारह सौ बहत्तर ईस्वी के कलकत्ता के डलहौजी क्लब में। इसको ऐसे ध्यान में रख लेंगे दोस्तों, एक आठ सात दो, आप इसको ऐसे ही ध्यान में रख लेंगे, अठारह सौ बहत्तर आपको ध्यान में आ जाएगा और कलकत्ता का डलहौजी क्लब आपको याद रखना होगा। हॉकी का पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच कब खेला गया था? उत्तर है छब्बीस जून अठारह सौ पंचानवे को वेल्स और आयरलैंड के बीच खेला गया। दोस्तों, इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, हॉकी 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 आपको ऐसे आभास करा रहा है कि ये दो शब्द से मिलके बना हुआ है, एच ओ सी और के ई वाई, हॉकी, ये दो शब्दों को जोड़कर बना हुआ है। दो आपको ऐसे ध्यान में रहेगा। और हॉकी को पूरा शब्द गिनेंगे तो छः अक्षर का आ रहा है, इसे आप यहाँ छः लिख देंगे तो दोनों छब्बीस जून आपको याद करा देगा।
और हॉकी में जो ये यच लिखा है, यच आपको आठ का आभास करा रहा है और वो जो है इसको थोड़ा सा नीचे कर देंगे तो ये आपको नौ का आभास करा देगा। इसके बाद यहाँ पे जो ई लिखा हुआ है, ई अल्फ़ाबेट में पाँचवें नंबर पे आता है। पाँचवा नंबर से आपको पाँच याद हो जाएगा। तो अठारह सौ पंचानवे आपको इस तरह से याद हो जाएगा। इसको ऐसे याद रखेंगे, वेल आयरन लेके आया, वेल से वेल्स, आयरन लेके आया से आयरलैंड, आपको ध्यान में आ जाएगा। प्रश्न, वह कौन सा भारतीय खिलाड़ी था जिसने फुटबॉल और क्रिकेट दोनों में भारत का प्रतिनिधित्व किया? उत्तर है पंकज राय। इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, फुटबॉल खिलाड़ी और क्रिकेट खिलाड़ी दोनों मिलकर राय किए थे, इसलिए पंकज राय याद रहेगा आपको। भारत के अलावा कौन सा देश है जो 15 अगस्त को ही अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है? उत्तर है दक्षिण कोरिया। इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, ये जो 15 अगस्त लिखा हुआ है, 15 में जो द आ रहा है इसे आप दक्षिण याद कर लेंगे और ये अगस्त में ग जो है इसी को हम क के रूप में देख लेते हैं, तो क से कोरिया आपको याद आ जाएगा। 15 अगस्त दक्षिण कोरिया, इतने से आप ध्यान में रख लेंगे। विश्व में सर्वप्रथम कागजी मुद्रा का आविष्कार कब और कहाँ हुआ था? उत्तर है 812 ईस्वी में चीन में। दोस्तों चीन को हम ऐसे याद कर लेंगे, कागज़ पर एक चीन खींच ले रहे हैं तो इसे आपको चीन याद आ जा रहा है। ये जो कागजी मुद्रा लिखा हुआ है, कागज़, कागज़ को हम इस तरह से कर दे रहे हैं तो ये आपको आठ का आभास करा दे रहा है और बारह आपको ऐसे ध्यान में रखना है। एक कागज़ के चार कोने होते हैं तो इसी को तीन सौ बारह हम कह देंगे, तो आठ सौ बारह ईस्वी चीन में आपको ध्यान में आ जाएगा। विश्व के किस देश में सिक्के का प्रचलन नहीं है? उत्तर है लाओस। दोस्तों इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, सिक्का पॉकेट में भर लेते हैं तो लावा की तरफ खुल जाता है, लावा से लाओस आपको याद रहेगा। प्रश्न है, भारत के किन राज्यों में उर्दू को द्वितीय भाषा का दर्जा प्रदान किया गया है? उत्तर है बिहार और उत्तर प्रदेश। दोस्तों ये तो आपको ऐसे ही आसानी से याद रहेगा। प्रश्न, भारत के प्रथम ब्रिटिश गवर्नर कौन थे? उत्तर है वारेन हेस्टिंग्स। दोस्तों इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, ये जो ब्रिटिश है यह भी वह की तरह लगता है, तो इसे ब्रिटिश से वारेन हेस्टिंग आपको याद में रहेगा। प्रश्न है, भारत में महलों का शहर कौन सा है और उसकी स्थापना किसने की? उत्तर है कोलकाता, जापकर नाग द्वारा। कलकत्ता को महलों का शहर कहा जाता है, ये आप ध्यान में रखेंगे। दोस्तों आप इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, इनके पास जॉब नहीं था तो ये महल ही बना दिए, जॉब से जापकर नाग द्वारा, आपको ऐसे याद रहेगा।
प्रश्न है, हाथ पर पौधा उगाने वाला भारतीय का नाम क्या था? उत्तर है डकौर के रामदास बोधानी। दोस्तों ये आपको नाम से ही याद हो जाएगा, डकौर के रामदास बोधानी। प्रश्न है, भारत में सबसे प्रथम बार किसके द्वारा क्रिकेट खेला गया और कब? उत्तर है अंग्रेजों द्वारा 1933 ईस्वी में। दोस्तों इसको ऐसे ध्यान में रख लेंगे, अंग्रेज तो आपको याद ही रहेगा, तो नौ को हम अलग अलग लिखेंगे तो तीन तरीका नौ हो जाएगा, तो इसे आपको ध्यान में आ जाएगा 1933 ईस्वी। प्रश्न है, दिल्ली का लाल किला किसने बनवाया? उत्तर है शाहजहाँ ने। दोस्तों ये तो आपको शाहजहाँ ऐसे ही याद हो जाएगा। प्रश्न, वह कौन सा न्यायाधीश था जिसने 19 वर्षों तक सिर नीचे पैर ऊपर करके न्यायालय में मुकदमे की सुनवाई करने की अद्भुत बीमारी थी? उत्तर है इम्फाल के न्यायाधीश गोसेन, अठारह सौ बावन ईस्वी से अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी तक। इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे दोस्तों, इम्फाल आपको तो याद रहेगा और न्यायाधीश भी आपको याद रहेगा। गौसेन, गौ से गौसेन आप इसको याद कर लेंगे और अठारह सौ बावन ईस्वी से अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी आपको ध्यान देना होगा। प्रश्न है, भारत में प्रथम भू उपग्रह का नाम क्या है? उत्तर है एथल। दोस्तों इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, पहला कोई काम करता है तो ए वन का काम करता है, ए वन से एथल आपको याद रहेगा। प्रश्न है, भारत में सोना कहाँ पाया जाता है? उत्तर है कर्नाटक राज्य के कोलार में है। हाँ, कोलार आपको ऐसे याद रखेंगे जैसे कोल्हू होता है, कोल्हू से कोलार आप याद रख लेंगे। तो दोस्तों ये आज मेरा 25 प्रश्न पूरा होता है। इसके बाद मैं अगला वीडियो बना कर के यूट्यूब पे डालूंगा, तो नोटिफिकेशन पाने के लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक कर लीजिए, नहीं अच्छा लगा होगा तो डिसलाइक कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलता हूँ दोस्तों, जय हिंद।